भगडर मुझे भाप पसागा आज मैं आप सबसे जानना चाहती हूँ कि क्या किसी बेटी की निर्मम हत्या को दुर घटना कहना उचित होगा हाल ही में राजस्तान की मुख्य मंत्री ने ये बयान दिया कि श्रद्धा वालकर के साथ जो हुआ वो एक दुर घटना है हम सब जानते हैं न्यूस चैनल्स के माध्यम से कि कैसे देश की बेटी श्रद्धा वालकर के साथ एक बहुत ही भयंकर और बहुत ही मैं कहूंगी खलत हादसा हुआ जिस बरबरता के साथ और बेरहमी के साथ आफताब पुनावाला ने उसकी भत्या की और उसके शव के पैंतिस टुकडे करके दिल्ली के जंगलों में ठिकाने लगाए उसकी जितनी निंदा करो कम है ऐसे वारदाध के बारे में अगर कोई ये कहे कि ये दुर घटना है तो ये अनुच्छित होगा खास तोर पर अगर वो शक्स कोई और नहीं बलकि राजस्थान के मुख्य मंत्री अशोक गहलो जी हो मैं जानना चाहती हूँ गहलो जी से कि अगर उस बेटी का नाम श्रद्धा ना होकर शबनम होता तो क्या वो इस घिनोने वारदात को दुर घटना कहते बिलकु नहीं वो तो उस बेटी के घरवालों के पास जाकर उन्हें सहानुभूती दिखाते तो फिर श्रद्धा के मामले में वो इस हाथसे को इस हथ्या को दुर घटना क्यों कह रहे हैं क्या वो आफ्ताब पुनावाला के इस संगीन अपराद को कम करके उन्हें क्लीन शिट देना चाह रहे हैं आखिर क्यों तुष्टिकरन की राजनीती से हमें क्या हासल हुआ है लड़की चाहे मुसल्मान हो या इसाई हो या हिंदू हो क्या वो इनसाफ की हकदार नहीं होती है यदि उसके साथ अन्याए होता है जब मुझे एसास हुआ की गेलोट जी ने इतनी बड़ी बात कह दी इस अपराद के बारे में तब मुझे लगा की नहीं एक बेटी होने के नाते एक बहन होने के नाते मुझे बात करनी चाहिए इस विशेपर आप बताईए जिस तरह से इस सारा वादा को आप जो है आज आप यह उखाया है इन्हें कहीं अब सोसल मीडिये पर ऐसी ही बाती होने लगी है कि आप को कहीं कहीं क्वालिटिक जोनी करना चाहिए जी देखिए ऐसा नहीं है कि जिनको राजनीदी का हिस्सा बनना होता है सिर्फ वो देश के मुद्धों पर अपनी टिपनी दे सकते हैं मैं मानती हूँ कि शृद्धा हमारी बेहन थी हमारी दोस्त थी तो क्या हम उसके बार में बात ना करें तो क्या हुआ अगर उसने किसी दूसरी मा के कोक से जन लिया हम सब जुड़े हैं एक दूसरे के साथ हम सब भारत देश के नागरिक हैं और जो उसके साथ हुआ वो मैं बता नहीं सकती सोच कर भी अजीब लगता है वो बहुत ही घिनोना था याने एक लड़की को प्यार में प्यार की जाल में फसा कर और धीरे धीरे उसे अपने काबू में करना अपने वश में करना और फिर जब वो उस रिष्टे से बाहर निकलना चाहती है तब उसे कमजोर बनाना मांसिक रूप से और फिर एक दिन उसकी निर्मम हत्या करना ये आम तोर पर हम फिल्मों में देखते हैं लेकिन अब ये दरिंदगी ये हैवानियत ये हम असल जिंदगी में देख रहे हैं तो मैं चाहती हूँ कि गहलोत जी जड़ा गोर फरमाएं और ऐसे वारदात को वो दुर घटना ना कहें क्यूंकि राजस्थान जो राज्य है वहां केवल मुसल्मान नहीं बसते हैं वहां हिंदू भी रहते हैं इसाई भी रहते हैं अलग अलग धर्म के लोग रहते हैं आप उन सब के मुख्य मंत्री हैं तो खुरुपिया इस तरह का बयान देकर आप आफ़ता पूना वाला को क्लीन चिट देने की जरूवत की कोशिश ना करें उसके इस संगीन अपराद को कम करने की कोशिश ना करें प्लीज ये मेरी विंती है आपसे गैलोग जी